हाय एवरीवन, तो आज हम True Engineer की इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Cloud Computing के बारे में। यस, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। पता होना चाहिए कि यार Cloud Computing में कि इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, तभी तो मज़ा आएगा। यस, हमने Cloud Computing का बेसिक समझ लिया, इंट्रोडक्शन देख लिया है। तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके कैरेक्टरिस्टिक्स यार बहुत सारे हैं, ठीक है, क्लियर है बात। सो, सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात है ऑन डिमांड सर्विस है ये, ठीक है। ऑन डिमांड बोले तो पहले सर आप कैरेक्टरिस्टिक्स यही बता सकते हो। कैरेक्टरिस्टिक्स में सबसे पहले लिख सकते हो ऑन डिमांड है ये। ऑन डिमांड का बहुत सिंपल मतलब ये है कि हमें अगर, ठीक है, यूज़र को अगर कम से कम रिक्वायरमेंट की ज़रूरत है सो वो उतने रिक्वायरमेंट लेगा, ठीक है। एंड दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात है, अगर उसको स्टोरेज की रिक्वायरमेंट है तो वो ले लेगा। सो जिस हिसाब से उसकी डिमांड होगी उस डिमांड के हिसाब से वो सर्विस ले लेगा। तो that's why you can say on demand service यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है भाई। तो ये मेन पहला कैरेक्टरिस्टिक है। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक है कि ये स्केलेबल है। स्केलेबल बोले तो मैं अभी आपको बता देता हूँ, स्केलेबल है। स्केलेबल, स्केलेबल मतलब क्या होता है कि अगर मान लो हमारा एप्लीकेशन बहुत छोटे पर्पस के लिए वर्क कर रहा है, सो वो अगर मैं उसमें ज़्यादा नंबर ऑफ़ यूज़र्स को बुला लूँ या ट्रैफिक मेरा अगर बढ़ जाए तो मैं इसको scale up and scale down easily कर सकता हूँ, ठीक है। स्केल अप मतलब बढ़ा सकता हूँ, यस, नेटवर्क को बढ़ा सकता हूँ एंड मैं कम भी कर सकता हूँ। सो ईजिली सारा काम प्रॉपर वे में चलेगा। सो मेन कैरेक्टरिस्टिक ये भी है इसका। तो आप ये ज़रूर बताना कि इसके स्केलेबिलिटी भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, scale up and scale down easily हो जाता है, है ना। सो इसी बात पे आप बता सकते हो कि फ्लेक्सिबल भी है, तो फ्लेक्सिबिलिटी एंड एजिलिटी भी आप इसका एक मेन कैरेक्टरिस्टिक बता सकते हो। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी एंड एजिलिटी, स्पेलिंग सही कर लेते हैं, ठीक है, एजिलिटी कह सकते हैं उसको आप। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे आप कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर बता सकते हो, क्लियर है। अब एक और मेन इंपॉर्टेंट बात है कि देखो यहाँ पे जो डेटा है वो सिक्योर रहने वाला है, तो सिक्योरिटी भी आपको यहाँ पे मेंटेन होती हुई दिखेगी। तो ये कुछ बेसिक की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं Cloud Computing के। एंड मेरे ख्याल से इतना आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग लग ही रहा होगा कि क्या है ये Cloud Computing एंड क्या मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। ये सिंपल सिंपल से टर्म्स हैं, है ना। ऑन डिमांड सर्विस स्केलेबल है ये, आ, अपन बढ़ा सकते हैं घटा सकते हैं, तो स्केल अप स्केल डाउन कर सकते हैं इजीली। फ्लेक्सिबल, हाँ बिल्कुल फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। हम इसको क्विकली डिप्लॉय कर सकते हैं, है ना। तो एजिलिटी, सिक्योरिटी, ये सारे मेन पॉइंट्स आप बता सकते हो कि characteristics ऑफ Cloud Computing के अंदर। सो ये छोटा सा वीडियो था एंड मैं होप कर रहा हूँ कि आप लोगों को समझ में आ चुका है। सो आज के लिए इतना रखते हैं, फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ यार, बाय।